रहे थे कि क्या कुछ कह रहे थे किस तरीके से वो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर निशाना साधिते हुए यहां पर कड़गरे में लिया है और अब राहूल गांदी क्या कुछ कहने जा रहे हैं सुनाते हैं आपको अशोग एलोट जी साचिन पाइलट जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सीनियर नेता भाई और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों कॉंग्रेस के प्यारे कार्य करता आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत इतनी गर्मी में इतनी गर्मी में आप हमारी बात सुनने हमारी मदद करने आए इसके लिए दिल से आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद पांच साल से नरेंद्र मोधी जी सरकार में है बड़े बड़े वाइदे करते हैं आप सबसे कहा पंद्रा लाख रुपए हर बैंक अकाउंट में डालूँगा आपको मिला पंद्रा लाख कोई है यहाँ जिसको नरेंद्र मोधी जी ने बैंक अकाउंट अच्छा कहते हैं बैंक अकाउंट खोल दिया कहते हैं बैंक अकाउंट खोल दिया पंद्रा लाख रुपए अब आएगा अब आएगा अब आएगा पांच साल से आप बात सुनते ही रह रहे हों पांच महीने पहले मैंने सोचा कि यह जो चोकिदार जी है इन्होंने 15 लाग रुपे का जूट बोला इनको मैं सच्चाई मैं चोकिदार को सच्चाई दिखाऊं पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस पार्टी के Economist को Think Tank को बुलाया उनसे एक सवाल पूचा कहा देखिए नरेंडर मोदी ने 15 लाख रुपय का जूट बोला मुझे आप सचाई बताईए मैं अगर राजिस्तान के हर गरीब व्यक्ति के Bank Account में पैसा डालना चाहो सिर्फ राजिस्तान नहीं पूरे देश के हर गरीब व्यक्ति के Bank Account में पैसा डालना चाहो तो बिना अर्ध व्यवस्ता को नुकसान किये कितना पैसा डाला जा सकता है नरेंडर मोदी ने कहा 15 लाख जूट है आप मुझे सच्चा ही बताओ और उनसे मैंने कहा देखिए मैं आपसे लंबा भाशन नहीं सुनना चाहता मैं नंबर चाहता हूँ नरेंडर मोदी ने जूटा नंबर दिया मैं सच्चा नंबर चाहता हूँ कितने रुपे मैं हिंदुस्तान की गरीब जनता के बैंक अकाउंट में डाल साहता समय लीजिए पाँच महीने है सरकार में में बनेगी समय लीजिए पूरा चेक करके दुनिया के सबसे बहतर एकॉनोमिस से पूछ के मेरे पास आई कुछ दिन पहले चितामरम जी मेरे पास आई कागस के उन्हेंने एक नंबर लिख दिया मैंने पूछा यह क्या है कहते हैं आपने आपने कहा था कितने रुपे हम हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में डाल सकते हैं यह आपका जवाब है 72,000 रुपे मैंने का ठहरिए 72,000 कितने लोगों को 72,000 कितने समय में कहते हैं राहुल जी 72,000 रुपे 25 करोड लोगों को 5 करोड परिवारों को और 72,000 रुपे एक साल में 5 साल के अंदर 3,60,000 रुपे हिंदुस्तान की सरकार बिना अर्द्वेवास्ता को नुक्सान किये दे सकती है मैंने पूछा बताईए इतना पैसा लाको करोड रुपे है मैंने पूछा इतना पैसा अगर हम हिंदुस्तान के गरीब लोगों को देंगे तो क्या हिंदुस्तान की अर्द्वेवस्ता वो नुक्सान नहीं होगा कहते हैं राहुल जी हमने कैल्कुलेशन करा है नुक्सान छोड़िये हिंदुस्तान के अर्द्वेवस्ता को फाइदा होगा मैंने पूछा बताईए कैसे कहते हैं देखिए हिंदुस्तान के अर्द्वेवस्ता अच्छी तरह चल रही थे कोई प्रॉब्लम नहीं था नरेंद्र मोदी ने दो जटके मारे पहला जटका पहला जटका कुलाडी लेकर नोट बंदी किया और दूसरा जटका दूसरे पैर पर गबबर सिंग टैक्स दूसरी कुलाडी भटाक से मारे अब जैसे ही अब जैसे ही नरेंद्र मोदी ने ये दो कुलहाडियां हमारी जो हमारे छोटे दुकानदार थे किसान थे, मजदूर थे छोटे बिजनस चलाने वाले लोग थे बेरोज़गार युबा थे उनके जेव में से एक दम नरेंदर मोदी जी ने पैसा चीना देखें नोट बंदी और गबर सिंग टैक्स गरीबों से पैसा चीनने का तरीका है उन्होंने पैसा चीना जैसे उन्होंने आपके जेव में से पैसा निकाला आपने माल खरीदना बंद किया पैसा ही नहीं कर चीज़े कहा से खरीदेंगे पैंट, शर्ट, साबर, टूथ पेस्ट जो भी आप पहले खरीदे थे वो आप नहीं खरीद पाए कम खरीदा जैसे ही आपने कम खरीदा हिंदुस्तान के दुकांदारों को नुकसान हुआ जैसे ही आपने कम खरीदा हिंदुस्तान की फैक्टरियां ने माल बनाना बंद किया और जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरी ने माल बनाना बंद किया हिंदुस्तान के फैक्टरियों के मालिकों ने हिंदुस्तान के युवाँ को बुलाया का वही अब आपकी यहां कोई जरुरूरत नहीं है वापस जाएगे चलिए यहां पे तो कुछ बनाना ही नहीं है कि गंपर सिंग टैक्स लागों किया आपके जेब में से पैसा निकाला अब न्याई योजना सीधा डाइरेक्ट आप ही के बैंक अकाउंट में लाखों करोड रुपे डालेगी जैसे ही वो पैसा 25 करोड लोगों के हाथ में आएगा राजिस्तान के बेरोजगार युवाओं के बैंक अकाउंट में जाएगा माताओं भेहनों के बैंक अकाउंट में जाएगा किसानों के बैंक अकाउंट में जाएगा वैसे ही आप उस पैसे का अस्तमाल करेंगे आप चीजे खरीदना शुरू करेंगे जैसे ही आप चीजे खरीदना शुरू करोगे दुकानदार बेचना शुरू करेंगे जैसे ही डिमांड बनेगा फैक्ट्रियां चालू हो जाएंगे फैक्ट्रियां चालू होंगी फैक्ट्रियां माले कहेंगा भाईया उन्हीं युवाओं को पकड़ के लाओ जिनको हमने फैक्ट्री से निकाला था उनको बुलाओ रोजगार की जरुरूत है फैक्टरी चालू करनी है और लाकों युवाओं को राजस्तान में बाकी प्रदेशों में लाकों युवाओं को रोजगार मिलना शुरू हो जाए तो बताया कि नियाई योजना 72,000 रुपए पांच करोर बैंक अकाउंट में सिर्फ गरीमों को नहीं मदद करेगा हिंदुस्तान के गरीमों को मदद करेगा किसानों को मजदूरों को मगर छोटे दुकानदारों को मदद करेगा छोटे बिजनस चलाने वालों को मदद करेगा फैक्टरी वालों को मदद करेगा और जो बेरोजगार युवाँ है उनको सबसे ज़ाध मज़ता है हमने इसको न्याई योजना नाम दिया है मुझसे पूचा गया भईया इसको क्या नाम देना चाहिए पहले हम नाम देते थे महत्मा गानدी मनरीगा भुजन का अधिकार मैंने का नई इस बार इस योजना को न्याई योजना नाम देना है क्योंकि पिछले पाथ सालों में नरेंद्र मूदी ने चौकीदार ने हिंदुस्तान के सब लोगों के साथ अन्याए किया है और अगले पांच साल में हमें दिखाना है कि हम अन्याए को बदल के हम बदला नहीं लेते हैं तो मैं बदले की बावना से नहीं बोल रहा हूँ मगर जो आप से च्छीना गया है पांच साल जो आप से च्छीना गया है उन लोगों को दिया गया है किन लोगों को मैं बताता हूँ देखिए अनिल अनिल अम्बानी मेहुल निरव ललिट ये ये पंद्रा लोग हैं भाई और मैंनो पंद्रा है पंद्रा लोगों ने पंच लाग 25 हजार रुपिया हिंदुstán के बैंक से चीना कर्ज लिया है और वापिस नहीं देते हैं और नरेन मुदी जी इनके रक्षा करते है 5 लाग 55 हजार करो रुपै कर्जा इनका माफ किया नरेन मुदी 5 लाग 55 हजार करो रुपै 35,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 पंद्रा सो करोर रुपए कॉंग्रेस पार्टी ने दिलवाई थे, पानी की योजना के लिए, सिचाई की योजना के लिए, नर्मादा का पानी, आपको पंद्रा सो करोर रुपए नहीं दे पाए, आप अपने अपसे सवाल पूछो, आपके पानी के लिए पंद्रा सो पे नरेंद्र मोधी ने नहीं दिया मिरव मोधी को 35,000 करोड रुपए दिया ऐसे 20 डिस्टिट्स का काम किया जा सकता था 20, एक छोड़िये मगर नहीं किसान की मदद नहीं की जाएगी बेरोजगार युवा की मदद नहीं की जाएगी माताओं बेनों की मदद नहीं की जाएगी अने लम्मानी मैहुल चौक्सी नीरव मोदी की मदद की जाएगी ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए क्या जरूरत है ऐसे हिंदुस्तान की सब को न्याएं मिलना चाहिए दूसरा उधारन देता हूँ इस जिले से बहुत सारे लोग बाकी हिंदुस्तान में काम करते हैं नरेंद्र मोदी बुलिट ट्रेन की बात करते हैं भाईयों और बेनों बुलिट ट्रेन के लिए नरेंद्र मोदी ने एक लाख करोर रुपे सैंक्शन किया है एक लाख करोर रुपे उस bullet train में कितने लोग चलेंगे पाचसो लोग चलेंगे, हजार लोग चलेंगे एक लाख करोड रुपए एक train के लिए और आपकी train के लिए 80 करोड रुपए देने के लिए त्यार नहीं क्योंकि परदेश को बताना भई यह मैं bullet train बना रहा हूँ और वो कभी बनेगे भी नहीं तो आपको आपको वाईदे करतें जहां भी आते हैं वाईदे करतें पंद्रालाक रुपे कि दो करोड युवाओं को रोजगार किसानों घुसरीदाम किसानों का कर्दाम और काम करते हैं उनका देखिए नया नारा चला है पहले अच्छे दिन आएंगे अब चौकीदार ये देखिए कहीं भी आप हिंदुस्तान में चले जाएए तमिल नाडू चले जाएए राजिस्तान चले जाएए मधिय प्रदेश 36 कहीं भी जाएए किसी भी चौराएए पर चले जाएए और बस ये अच्छे बोली है चौकीदार जवाब में लगा चौर है बाईयों और बेहनों मैंने लोकसभा में बाशन दिया राफाइल मामले पर मैंने बाशन दिया मैंने चार सवाल पूछे मौधी ची मुझे चार चीज़ें बता दीजिए क्या बताओ पहली चीज़ आपने अने लंबानी को 30,000 करोड रुपे एरफोस का पैसा क्यों दिया दूसरी चीज़ हिंदुस्तान एरोनाटिकल सरकारी कमपनी है उससे आपने राफाइल हवाई जहाज का कॉंट्रक क्यूं चीना तीसरी चीज 526 करोड का हवाई जहाज आपने 1600 करोड में क्यों करी था चौती चीज हिंदुस्तान में हवाई जहाज बनना था आपने फ्रांच में क्यूं बनवाया भाई और बेहनों देड़ घंटे देड़ घंटे नरेंद्र मोधीजी ने भाशन किया देड़ घंटे कभी कॉंग्रेस को गाली दी राजीव गांदी जवालाल नहरू इंद्रा गांदी राहूल गांदी सबका नाम ले लिया मगर चार सवालों का जवाब नहीं दे पाए और भाशन देते वक्त कभी नीचे देखें कभी साइड देखें कभी उपर देखें कभी यूं करें कभी यूं करें आख में आख नहीं मिला पाए क्योंकि चोकिदार ने चोरी की है 30,000 करों रुपए सीधा आपका लूटा है अब मैं आपको बताना चाहता हूँ युवाओं के लिए किसानों के लिए महिलाओं के लिए हम क्या करने जा रहे हैं चोटे दुकानदारों के लिए क्या करने जा रहे हैं सबसे पहले गबबर सिंग टैक्स पाँच अलग-अलग टैक्स 28% टैक्स 28% टैक्स कौन देता ही है क्या आप सोचते हो अनिलम मानी चाहिए एस्टी देता है नहीं आप लोग देते हो 28% आपकी जेग में से निकलता है किसान देते हैं मजदूर देते हैं पहला काम गबबर सिंग टैक्स को हम जी एस्टी में बदलेंगे एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा सरल टैक्स होगा दूसरी बात युवाओं के लिए नरेंद्र मोदी ने आप से कहा 2 करोड युवाओं को रोजगाग मैंने आज आपको समझाया नियाए योजना लाखों लोगों को फैक्टरी में रोजगार देगी मगरा मुहानी रुकना चाहते नियाए की बात करना चाहते अने लंबानी को 30,000 करोड रुपे और नरेंद्र मोदी जी की सरकार में 22,000,000 सरकारी नौक्रियां खाली पड़ी 45 साल से स्टेज से कह रहा हूँ एक साल के अंदर कॉंग्रेस पार्टी 22,000,000 नौक्रियां को बढ़ देगी आपको पकड़ा देगी युवाओं को पकड़ा देगी दूतरी बात 10,000,000 युवाओं को हिंदुस्तान की पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है 10,000,000 युवाओं को कंग्रेस पार्टी पंचायतों में रोजगार देगी राजिस्तान की पंचायतों में रोजगार देगी हम आपके पस आई युवाओं के पास गए मैनिफेस्टों बना रहे थे युवाओं के पास गए है हमने उनसे पूछा भीया बताओ देखो मेक इन इंडिया हो गया स्टार्टप इंडिया हो गया पुरा पुरों फेल हो गया आप हमें बताओ हम हिंदुस्तान को रोजगार दिलवाना चाहते हैं हम इस बात को समझते हैं कि रोजगार सिरफ हिंदुस्तान का युवा दे सकत च्टे उद्योग खड़े करके दे सकता है आप हमें बताइए ब्लैंक चेक किया और देखिया हिंदुस्तान के यहें को ग्यान करते हमें के लोगर देखिये इसका लुक्रिश कोंने कि हम पारजस्फान में माध्ययप्रदेश गुजरास में जोटा बिजनेस खोलना चाहते हैं, उद्योग चालू करना चाहते हैं, मगर जब भी हम करना चाहते हैं, पहला काम किसी भी प्रदेश में, सरकारी ओफिस से पर्मिशन लो, एक ओफिस से नहीं, 15-20 डिपार्टमेंट से पर्मिशन लो, एक डिपार्टमेंट में जाओ कहेंगे भईय दो महीने वहाँ लगें पता लगा 6-7-8 महीने हो गए बिजनस चालू नहीं हुआ पर्मिशन लेती रिया तो अपने दिन्डे ले लिया है राजिस्तान के युवाओ के लिए आपको बिजनस खोलना है ना आपको हिंदुस्तान को रोजगार दिलवाना है ना ठीक है आपको बिजनस खोलने के लिए चालू करने के लिए किसी से किसी सरकारी डिपार्टमेंट से कहीं से पर्मिशन लेने की जरूरत नहीं खत्प लेओ तीन साल के लिए आप अपना बिजनस चालू करो जो धंदा करना है करो तीन साल बाद जवाद के लिए बीस, तीस, चालिस लोग काम करें बीस, तीस लोगों को आपने रोजगार दिया हूँ, युवाओं को रोजगार दिया हूँ, हिंदुस्तान को शक्ती दी हो तब आप जाना, सरकारी डिपार्टनम ने कहना भहिया, मैं बिजनस चलाता हूँ तीन साल पहले खोला था बीस, तीस लोग में ले काम करते हैं जरा पर्मिशन देना देखिए, कॉंग्रेस पाटी की सोच देखिए नियाए, हम आपकी मदद करना चाहते है अब चलिए किसानों की बात करते है मैंने एक चुना में कहा था दस दिन के अंदर किसानों का कर्ज़ा माफ हो जाए नरेंद्र मोधी ने बोला सही दाम मिलेगा दो करोड युवाओं के रोज़गार मिलेगा सब बोला, कराने मैं उनके आफिस में गया उत्तर प्रदेश में मैंने यात्रा की दो करोड किसानों से मैंने फॉर्म भरवाए का मैं नरेंद्र मोधी जी के आफिस में जाओंगा और उनसे कहूंगा की हिंदुस्तान के किसान का करजा माफ कीजिए, उत्तर प्रदेश के किसान का, राजिस्तान के किसान का करजा माफ कीजिए मैं ले गया दो करोड फॉर्म में ले गया उनके आफिस में गया मैं नरेंद्र मोधी जी एक काम कीजिए आपने इनका 3,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, आपकी मदद करने आया हूं इनका आप करजा माफ कर दो मज़ा आ जाएगा किसान खुश हो जाएगा मैं भी खुश हो जाएगा मज़ा आ जाएगा और आपको फाइदा होगा प्रधान मंत्री हो नरेंद्र मोधी जी का जवाब सुनोगे सुनोगे देखो मैंने उट्री का नरेंद्र मोधी जी किसान का करजा माफ करो नरेंद्र मोधी जी का सुच जवाब सुनिए एक शब नहीं निकला मूँ से एक शब नहीं निकला चुप पिलकुल चौकीदार बिल्कुल चुप कभी आपने चौकीदार की किसान के साथ फोटो देखी है मजदूर के साथ फोटो देखी है गले मिलते हुए अन्य लंबानी के साथ गले मिलते हुए देखी न सीधी जबात तो किसानों के लिए हम दो चीज़े करना चाहते हैं और दोनों एतिहासिक काम, एतिहासिक काम, और मैं आपको कहना चाहता हूँ, ये कॉंग्रेस पार्टी की सोच नहीं है, ये आइडिया हमारा नहीं है, ये आइडिया हिंदुस्तान के किसान का है, राजिस्तान के किसान का है, राजिस्तान के किसान नहीं हमें आइडिया दिया हिंदुस्तान की किसान ने हमें यह आईडिया दे, हमें आपको धन्याबाद करता हूँ, पहली बात, मुझसे पूछा, राउल जी आप एक बात बताईए, किसान ने, राउल जी आप एक बात बताईए, एक सवाल का जवाब दीजिए, मैंने का बताई क्या, कहते हैं, यह अन रुपए लेके भाग यह वापिस नहीं देता है इसको यह नोन-performing asset कहते हैं यह जेल में नहीं जाता है मगर जब किसान 20,000 रुपए का लोन लेता है राजिस्तान का किसान 20,000 रुपए का लोन लेता है तो उसे आप नोन-performing asset नहीं कहते हैं आप दीफॉल्टर कहते हो दो डंडे मारते हो उसे जेल में डालते हो तो राहूल जी आप हमें यह बात समझाएगे यह देश सबका है यह अन्याय क्यों हो रहा है यह अन्याय क्यों है अन्यलंबानी बाहर क्यों है हिंदुस्तान का किसान अंदर क्यों आप इसके बारे में तो हमने मैनिफेस्टों में एक लाइन लिखी है, छोटी सी लाइन, एतिहासिक लाइन, राजिस्तान के किसान, आप सुनिए, टीवी पे देख रहे हैं तो सुनिए, 2019 चुनाव जीतने के बाद, हिंदुस्तान का कोई भी किसान, राजिस्तान का कोई भी किसान, करजा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा, खात्म काने, लेगा। आप चाहते हो कि हिंदुस्तान का किसान जेल जाए तो पहले उस अनेलंबानी चोर को अंदर करो मेहुल चोकसी निरव मोधी को अंदर करो फिर हम किसान की बात करेंगे अब दूसरी बात और उतनी ही एतिहासित बात उतना ही धमाका किसान हमें कहता है राहूल जी देखिया हम प्लैनिंग करना चाहते है बिजनेस वाले लोग बिजनेस प्लैन बनाते है उनका एक साल का प्लैन होता है पांच साल का प्लैन होता पता नहीं देश की प्लैनिंग प्लैनिंग कमिश्ण करता है किसान के planning कोई नहीं करता किसान को पता नहीं लगता क्या हो रहा है आंदी तुपान छोड़िये किसान को ये नहीं पता लगता कि MSP कितनी बढ़ाई जाएगी कब बढ़ाई जाएगी किसान को ये नहीं पता लगता जि वहिया कर्जा माफ होगा नहीं होगा किसान को यह नहीं मालूम बोनस मिलेगा नहीं मिलेगा कभी बोनस हटा दिया जाता है मोधी जी नहीं हटा है तो राजस्तान की किसान ने हमें बता आए काम कीजिए पहले ही हमें बता दीजिए जो हिंदुतान की सरकार हमारे ले करेगी पहले बता दीजिए हमारी मदद होगी हम प्लैनिंग कर पाएंगे अरे भई कैसे करें? मैंने पूछा देखिए पहले रेलवे बजट होता था आज कल रेलवे बजट नहीं है आज कल एक बजट होता है नैशनल बजट आप एक काम कीजिए दो फाइदे होंगे आप एक नैशनल बजट बनाईए और नैशनल बजट के साथ उसके एक दम पहले लोक सवा के अंदर एक किसान बजट बनाईए किसान बजट बनाईए हिंदुस्तान के किसान का आदर कीजिए हिंतुस्तान के किसान को बताईए कि तुम बबरशेर हो तुम्हारे बिना देश नहीं चल सकता और तुम्हारी सरकार तुम्हारे साथ खड़ी है हाथ पकड़ के खड़ी है देखो किसान की सोथ मैनिफेस्टों में एक लाइन 2019 में चुनाव जीतते ही दो बजट होंगे 2019 में दो बजट पेश होंगे एक नाशनल बजट दूसरा बजट राजिस्तान, मदिप्रदेश, चत्तिसकार हर प्रदेश की किसान का बजट खतम अभी ठैरिये तालिमत बजाईए उस बजट में उस बजट में शुरुवात में पहले आपको एक नंबर दिया जाएगा इतने हजार करोड रुपए हिंदुस्तान के किसानों के लिए बजट में दिया जाएगा पहला का नंबर होगा बड़ा, पता लग जाएगा कि इतने रुपए किसानों को दिये जा रहे है दूसरा नंबर आपकी MSP इतनी बढ़ाई जाएगी बोनस आपको इतना मिलेगा आपके सिले में इस प्रकार की फैक्टरी लगने जा रही है इस प्रकार का स्टॉरिज फसिलिटी लगने जा रही है पूरा पूरा आपको साल के शुरुआत में हर साल सरकार आपकी बता देगी और आपको जो प्लैनिंग करनी होगी आप कर पाओ कितना आपका कर्जा महाप होने जा रहा है वो पूरा का पूरा शुरुआत में बता देगी नियाई होजना का फाइदा भी मिलेगा भाईयों और बेनों ये मत सोचिए कि हिंदुस्तान के किसान को नियाई होजना का फाइदा भी मिलेगा ये मत सोचिए जिस भी किसान की 12,000 रुपए प्रती महीना से आमधनी कम है उसके बैंक अकाउंट में हर महीने 6,000 रुपए जा रहे हैं अच्छा मोदी जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ सब बैंक अकाउंट उनने खोल दिये उन्हीं बैंक अकाउंट में पैसा डालूँगा मैं एक करके एक एक करके महिलाओ की बात आखरी बात अच्छा जो यहाँ पुर्ष बैटे है माफ करना गुस्सा मत होना मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको फिर बात में मत चलना ना नियाई योजना का पैसा महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाने वाला है पांच करोड महिलाओं के बैंक अकाउंट में जाना हो जाना है मैं जानता हूँ उनकी planning अच्छी होती है वो थोड़ा धियान से पैसे का अस्तिमाल करते हैं तो उनके bank account में पैसा जाएगा उनसे मांग लेना मुझे बाद में तंग मत करना कि भाईया आपने महिलाओ